हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आटे के बहुत ही खस्ता बिस्किट की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, खाने में बहुत ही testy लगते हैं। इनको आप महीनों तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे ले लिया है मैंने दो कटोरी आटा। ये नॉर्मल गेहूँ का आटा है, गेहूँ के आटे से मैं बनाने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी आटा लिया है। आप यहाँ पे कप से भी मेजरमेंट कर सकते हैं फ्रेंड्स। और अब हमें लेनी है एक कटोरी सूजी। सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी या फिर बारीक वाली कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मोटी वाली ली है और दो कटोरी आटा में हमें एक कटोरी सूजी ऐड करना है फ्रेंड्स, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। और अब फ्रेंड्स हमें इसमें ऐड करना है मोहन के लिए ऑयल। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप सरसों का कोई भी जो है ना ऑयल ले लें, लेकिन सरसों का ऑयल ना यूज़ करें। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने आधा कटोरी ऑयल लिया हुआ है और उसको मैंने इसमें डाल दिया है। तो बहुत अच्छे से इसको हमें आटे को और सूजी के साथ में ना बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है, इस तरीके से मसलते हुए। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब हमें क्या करना है, इस तरीके से हाथों में मुट्ठी बांध के देखनी है। तो अगर ये आटा जो है ना बहुत अच्छे से लड्डू जैसे ये बन रहा है तो हमारा मोवन जो है ना बिल्कुल परफेक्ट है, बस इतना ही हमें रखना है। तो यहाँ पे मुझे आधा कटोरी मोवन लग गया है, ऑयल लग गया है। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है आधा कटोरी नारियल का बुरादा फ्रेंड्स। और इसको आपको आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, या फिर नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैं ये मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ। तो इसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। तो फ्रेंड्स इसको कर देंगे हम साइड में। तो अब मैंने यहाँ पे ले ली है एक कटोरी चीनी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो कटोरी आटा और एक कटोरी सूजी के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी चीनी ली है। तो इस चीज़ का आपको याद रखना है किस तरीके से लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पे लिया है दूध। तो आधा ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा है इसमें दूध, तो और इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो चीनी को हमें पूरी तरीके से मिक्स नहीं करना है, इसको थोड़ा सा जो है ना खड़ा भी रखना है, मतलब पूरे तरीके से घोलना नहीं है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें चीनी को पूरी तरीके से घोलना नहीं है। तो चलिए अब हम चलते हैं आटे की तरफ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने मिला के रख दिया था। और अब हमें दूध लेना है और इसमें डालते रहना है, इस तरीके से डालना है। और साथ में जो चीनी मैंने बताई थी ना, इसको डालना है, क्योंकि ये बाद में क्या होता है ना, सेकने के बाद में चीनी के जो टुकड़े रह जाते हैं ना छोटे छोटे से, बहुत ही testy लगते हैं फ्रेंड्स, और दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए इसका हम डो तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डो जो हम बनाएंगे ना, उसको बिल्कुल भी रोटी की तरह नहीं बनाना है, बिल्कुल हमें टाइट डो तैयार करना है इसका, बहुत ही सख्त डो हम तैयार करेंगे। तो चलिए इसका डो हम तैयार कर लेते हैं। फिर से हमें दूध को लेना है, इसमें डाल देना है और साथ में चीनी भी डाल देंगे। एक साथ इसलिए नहीं डालना है क्योंकि कम ज़्यादा भी हो जाता है। तो साथ में चीनी भी मैंने डाल दी है और इसका हम एक टाइट डो तैयार कर लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डो बिल्कुल रेडी हो गया है। और अब फ्रेंड्स हमें क्या करना है, इस तरीके से डो को लेना है और अब हमें एक जो ना लड्डू जैसा बनाना है, थोड़े बड़े साइज़ का। और इस तरीके से हमें बिल्कुल चिकना सा कर लेना है, आप देख सकते हैं। तो अब मैं हमें लड्डू को लेना है इस तरीके से, ये हमारा जो डो था ना लड्डू फॉर्म में, तो इसको अब हमें बेलना है। तो फ्रेंड्स इसमें काफ़ी ज़्यादा मोहन है और जो है ना नारियल और सूजी है, तो इस तरीके से ये फटेगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब ये क्रैक होता है ना हल्का सा, तो तभी ये बहुत ही क्रिस्पी भी बनता है और जो है ना बहुत ही खस्ता बनता है। तो इस तरीके से साइड को सही करते हुए हमें बेल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे किनारियों को सही करते हुए बेल लिया है। और अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरीके का कोई कप ले लेना है और उससे इस तरीके से हमें इसको कट कर लेना है, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारे बिस्किट जो है ना बिल्कुल एक साइज के बनेंगे, बिल्कुल भी अलग-अलग नहीं होंगे ना। तो इस तरीके से हमें कट कर लेना है। और अब इसमें जो एक्स्ट्रा डो रह गया था ना, उसको हमें निकाल देना है। तो ये देखिए हमारे बिस्किट बिल्कुल बढ़िया से बन के रेडी हैं। तो आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमें इतना ही मोटा रखना है, बहुत ज़्यादा पतला बिल्कुल भी नहीं करना है। और आप चाहे तो इस तरीके से ग्लास से भी कट कर सकते हैं, लेकिन ग्लास जो होता है ना, हमें इस तरीके से किनारे वाला लेना है। तो चलिए इसी तरीके से हम अपने सारे बिस्किट को तैयार कर लेंगे। तो बिस्किट भी हमारे तैयार हो गए फ्रेंड्स, मैंने सारे बिस्किट को ना कट कर लिया है। यहाँ पे चलते हैं गैस की तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ले लिया है मैंने रिफाइंड ऑयल और ये अच्छे से गर्म हो चुका है। तो बिस्किट को अब हमें इसमें डाल देना है। जितने बिस्किट आराम से आ जाएं फ्रेंड्स उतने ही इसमें हमें डालने हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे बिस्किट को डाल दिया है और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे थोड़ा सा कलर चेंज होने लग गया है, आप देख सकते हैं। और इसी तरीके से हमें पलट देना है। पलटते हुए फ्रेंड्स इसको हमें सेक लेना है। तो ये देखिए इस कितना अच्छा कलर आया है बिस्किट में। और इसी तरीके से जो ना इसको हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं सेकना है, स्लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे फ्रेंड्स। इसी तरीके से हमें उलटते पलटते इसको अच्छे से सेक लेना है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है और खाने में तो ये टेस्टी लगते ही हैं फ्रेंड्स, इसके लिए आपको ट्राई करना पड़ेगा। तो ये देखिए यहाँ पे बिस्किट जो है ना हमारे बहुत अच्छे से सेक चुके हैं। ये देखिए इसको मैंने उलटते पलटते अच्छे से सेक लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इनको निकाल लेंगे। और इस तरीके से छन्नी ले ली है मैंने, उसमें डाल रही हूँ क्योंकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। तो ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। इसी तरीके से हम दूसरे बिस्किट भी अपने सेक लेंगे उलटते पलटते।
ये देखिए कितने बढ़िया बन के तैयार हो गए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे बिस्किट बन के बिल्कुल रेडी हैं और ये बहुत ही खस्ता बने हुए हैं फ्रेंड्स। और आपने देखा कितनी आसानी से बन जाते हैं, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। और इसको मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कितने खस्ता बने हुए हैं अंदर से। और जब ये ठंडे हो जाते हैं तो और भी टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको आप एक महीने तक स्टोर भी करके रख सकते हैं और शाम की छोटी मोटी भूख में खा सकते हैं। आप जब कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो वहाँ भी ले जा सकते हैं। तो बहुत ही जो ना अच्छे बिस्किट बन के रेडी हुए हैं हमारे। तो फ्रेंड्स, आपको रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.